Hello friends, welcome back to my channel. आज का इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत सा पफ स्लीव आप सभी के साथ शेयर करेंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले हमें चौकोन शेप में कटा हुआ पीस ले लेनी है, दो इंच लंबाई, दो इंच चौड़ाई, और ऐसे ही कॉर्नर के साइड से फोल्ड करते हुए इसे फ्लावर पत्ती बना के तैयार कर लेंगे। तो कॉर्नर के साइड से इसे फोल्ड करेंगे और खूबसूरत सा फ्लावर पत्ती बन के तैयार हो जाएगी। तो पहले इसको हम स्टिचिंग करेंगे, उसको बाद नीचे के बची हुई फैब्रिक को कट कर लेंगे और ऐसे ही हमें ढेर सारी बना लेनी है। अब इसको हम लाइनिंग के कपड़ा और हमारा मेन कपड़ा दोनों ही हमने कट कर ली है और इसके लंबाई हमने ली है चौदह इंच, इसके चौड़ाई है फाइव इंच। अब यहाँ से लाइनिंग के कपड़ा को हमें ऊपर पे रखना है और पहले हम इसको मेजरमेंट कर लेते। तो यहाँ पर हमें दो इंच पर एक मार्क लगानी है, ढाई इंच पर एक मार्क लगाएंगे और ऐसे ही इसे घुमाते हुए इसे ड्रॉ कर लेनी है। ड्रॉ करने के बाद थोड़ी सी यहाँ पर हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए इसे ड्रॉ कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए हमारा ड्राइंग हो चुकी है। यहाँ पर इसके मेजरमेंट कर, किया हुआ पर ही इसको कटिंग कर लेनी है। तो दोनों ही पीस हमने कटिंग कर ली है। अब इस फैब्रिक को और इस लाइनिंग को अच्छे से बिठाएंगे और स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कॉर्नर के साइड में थोड़ी सी अच्छे से स्टिचिंग करना पड़ता है। तो देखिए अच्छे से स्टिचिंग हमने एक साइड कर ली है, अब दूसरे साइड में भी इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड स्टिचिंग करने के बाद यहाँ पर हमें कट लगाना बहुत ही ज़रूरी है और यहाँ पर भी छोटा-छोटा कट लगाएंगे। अब कट लगाने के बाद ऐसे ही इसे पलट लेनी है। तो यहाँ से पलटना स्टार्ट करेंगे और अच्छे से बाहर के तरफ निकाल लेंगे और जैसा शेप में हमने शेप दे के कटिंग की थी उस शेप में इसको निकालने के बाद ऊपर से हमने यहाँ पर चाप सिलाई लगा दी है। तो चारों साइड इस चाप सिलाई को पहले लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स, अभी तक भी bharati official channel के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस करना, जब भी नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए चारों साइड हम इसको अच्छे से कटिंग कर ली है। 5.5 इंच लंबाई, 5.5 इंच चौड़ाई और नीचे के ओर से ऐसे ही छोड़ थोड़ी सी कटिंग करने से पहले इसको ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए ऐसे ही कॉर्नर के साइड से इस ड्राइंग पहले कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। तो लाइनिंग के फैब्रिक और हमारा मेन फैब्रिक दोनों ही अच्छे से चिपकाते हुए रखनी है और कॉर्नर के साइड अच्छे से कॉर्नर के जो हमारा डिज़ाइन है उसको अच्छे से निकालते हुए इसे कटिंग कर लेंगे। तो स्टिचिंग होने के बाद इसको कटिंग हो चुकी है और ये अच्छी तरीके से अच्छे से शेप में आ चुकी है। अब इसको डिज़ाइन क्रिएट करेंगे और यहाँ पर जो देखती हो इसको भी अच्छे से निकाल लेंगे बाहर की तरफ और यहाँ पर भी चाप सिलाई लगा दे, लगाने के बाद इसको पक्का कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको भी चाप सिलाई हमने लगा दी है और यहाँ पर हमें थोड़ी सी मार्जिन छोड़ देनी है क्योंकि हमने जहाँ तक डिज़ाइन बनाएंगे वहाँ तक हम ले लेनी है और ये जो आप फैब्रिक देख रही हो ये अंदर के साइड चले जाएंगे। तो ऐसे ही फ्लावर पत्ती हमने जो बना के तैयार की थी एक के पेड़ एक रखते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो हमने ऐसे ही पूरे डिज़ाइन पे इस फ्लावर पत्ती को लगा लेनी है। उसके बाद और भी मिडिल में खूबसूरत सा डिज़ाइन क्रिएट करेंगे और मिडिल में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अगर आपका फ्लावर पत्ती जो है वो एडजस्ट कर रही है तो आप वहाँ पर ज़रूर डाल सकते हैं। तो हमारा यहाँ पर अच्छे से एडजस्ट नहीं हो रही थी तो हमने यहाँ पर नहीं डाली। इसके बाद यहाँ पर छोटे-छोटे, अ, जो हमने फ्लावर पत्ती बना के तैयार की थी उसे पहले हम लगा लेते हैं। चारों ओर लगाने के बाद दिखाते हैं इसको फाइनल लुक। तो देखिए फ्रेंड्स, जहाँ तक हमने लगाना चाहते थे वहाँ तक इस फ्लावर पत्ती को लगा ली है। अब नीचे की ओर भी इसे लगा लेंगे पहले से। तो देखिए यहाँ पर लगाना स्टार्ट कर दी है। अब इसको डिज़ाइन में क्रिएट करेंगे। डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए जो हमने जो भी फैब्रिक पे डिज़ाइन बना के तैयार की थी उसको रखेंगे अंदर के साइड और मेजरमेंट कर लेंगे। तो उसका हम रख दिए साइड में और इसको लंबाई हमने ली है 17.5 इंच, इसके चौड़ाई है 8 इंच। अब यहाँ से हमें 3 इंच पर एक मार्क लगानी है और यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगाएंगे 7 इंच पर। तो देखिए इसको जो स्लीव्स है वो लगभग कटिंग हो चुकी है। अब इसको हम वन साइड फोल्ड करेंगे और यहाँ पर छोटे-छोटे प्लेटेस उठाते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जहाँ तक हमारा कट लगी है वहाँ तक ही इस प्लेटस को डाल लेते हैं। तो यहाँ तक हमारा प्लेटस थे तो हमने यहाँ तक ही इस प्लेटस को डाल ली है। तो फ्रेंड्स, लगभग हमारा एक साइड प्लेटस लग चुकी है। अब दूसरे साइड में भी सेम तरीका फॉलो करते हुए इन साइड में भी प्लेटस लगा लेते हैं। तो देखिए यहाँ तक कट लगी थी तो यहाँ तक कि इस प्लेटर्स को हमने लगा लेंगे। उसके बाद दोनों ही साइड अच्छे से पकड़ते हुए स्टिचिंग भी कर लेंगे। तो नीचे के ओर हमने लगभग स्टिचिंग कर ली है। अब ऊपर के साइड में भी जो हमारा प्लेटस है उसे हम अच्छे से बिठाएंगे। उसके बाद यहाँ पर अच्छे से सेट करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, दूसरे साइड के प्लेटेस जो है वो भी अच्छे तरीके से बिठा लेती हूँ। उसके बाद थोड़ी सी राउंड शेप में घुमाते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। स्टिचिंग करने के बाद जो हमारा बची हुई फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद कुछ इस तरीके से इसके लुक आई है जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है। अब मिडिल में रखना है इस डिज़ाइन को और देख लेनी है हमारा जो डिज़ाइन है वो कहाँ पर आती है। तो देखिए यहाँ पर लगभग मिल चुकी है। अब यहाँ पर लगाना स्टार्ट करेंगे। तो हमार हमने जो यहाँ पर स्टार्ट कर दी है तो उसके बाद इसमें हम मोती अटैच करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको लगभग हमने तैयार कर ली है। अब मिडिल में सबसे बड़े वाले मोती यूज़ करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर दूसरे कलर के मोती भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने गोल्डन कलर के मोती यूज़ किए हैं और ऐसे ही अच्छे से पक्का करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। अब स्टिचिंग करने के बाद चारों ओर छोटे छोटे मोती देकर घुमाते हुए इसे भी स्टिचिंग कर लेंगे और चारों साइड अच्छे से सुई धागा के मदद से इसे पक्का कर लेंगे। तो देखिए इसको जो मोती के सहायता से इस फ्लावर के हमने क्रिएट किए हैं वो दिखने में कितना खूबसूरत लग रही है, कमेंट में ज़रूर बताना। तो देखिए यहाँ पर लगभग काम हो चुकी है। अब चारों साइड के जो हमने फ्लावर पत्ती बनाई थी उसको डेकोरेट करेंगे। अब निकल के नीचे के तरफ से इसे पक्का करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर जो हमने फ्लावर पत्ती बना के तैयार की थी उसे भी यहाँ पर फटाफट से लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हम मिडिल में इसको यूज़ करेंगे जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है। तो ऐसे ही थोड़ी थोड़ी दूरी छोड़ते हुए इसे लगा लेनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, दिखाते हैं इसको फाइनल लुक कैसी लग रही है, कमेंट में ज़रूर बताना। तो देखिए यहाँ पर बन चुकी है कितना खूबसूरत सा स्लीव्स। अगर आप सभी ट्राई करना चाहते हो तो ज़रूर ट्राई कर सकते हो।